हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं विरद आप लोगों का स्वागत करता हूं selection mentor के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम लोग यहां पर BEO Mains की क्लास को पॉइंट ऑफ व्यू रखते हुए, इसको ध्यान में रखते हुए अगर देखा जाए तो आज चर्चा करेंगे संसद के ऊपर, ठीक है, भारतीय संसद, भारतीय संसद और इससे संबंधित जो है वो किस प्रकार के आपके प्रश्न आपके एग्जाम में आ सकते हैं, इस पर हम लोग जो है चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो आपको मालूम है कि संसद जो है ये विधायिका का हिस्सा है। आप सभी लोगों से निवेदन है कि इससे पहले मैं आप लोगों को कुछ यहाँ पर चीज़ें बताऊं समझाऊं, आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। इस सेशन को अगर पसंद आए तो ज़रूर आप लाइक करें और दूसरों के साथ शेयर ज़रूर करें। चलिए, तो मैं आपको बता रहा था कि जो हमारी संसद है वो विधायिका का एक सबसे बड़ा अंग है। अगर हम भारत में सबसे बड़ी विधायिका अगर देखें तो भारत की जो सबसे बड़ी विधायिका है, सबसे बड़ी विधायिका, सबसे बड़ी विधायिका विधायिका ये कौन सी है? सबसे बड़ी विधायिका जो है हमारी संसद है, संसद यानी कि पार्लियामेंट, ठीक है। तो ये क्या काम करती है इसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। लेकिन अगर हम संसद का स्वरूप देखें तो मूल रूप से इस संसद में दो सदन पाए जाते हैं। इस संसद में दो सदन पाए जाते हैं, एक हमारा उच्च सदन है और एक हमारा जो है वो निम्न सदन है, ठीक है। एक उच्च सदन है और एक कौन है, निम्न सदन है। तो जो उच्च सदन है इसको हम लोग राज्यसभा कहते हैं और जो निम्न सदन है इसको हम लोग लोकसभा कहते हैं। उच्च सदन एवं लोक को हम लोग राज्यसभा और निम्न सदन को, उच्च सदन को राज्यसभा और निम्न सदन को लोकसभा कह रहे हैं। और इनमें ये तो आपके दो हो गए संसद के सदन, तो इस प्रकार से ये दो अंग तो संसद के हैं ही हैं, लेकिन एक तीसरा अंग भी है संसद का जिसे हम राष्ट्रपति कहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, राष्ट्रपति। तो इसका मतलब संसद जो है वो तीन अंगों से मिलकर के बनी है, एक राष्ट्रपति, दो राज्यसभा और तीन लोकसभा। इनको मिला करके हमारी पार्लियामेंट बनती है। ये त्रि स्तरीय है एक तरीके से देखा जाए, तीन तरीके की है, जिसमें दो सदन है, द्विसदनात्मक है और तीन अंगों वाली है, ठीक है। दो सदन है, उच्च सदन, निम्न सदन, और तीन अंग है, राष्ट्रपति, उच्च सदन और निम्न सदन। तो इनमें अगर हम संसद के गठन की अगर हम बात करते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि संसद का गठन तीन चीजों से मिलकर के हुआ है, तो ये जो पॉइंट है, ये ये पॉइंट संसद में आर्टिकल नंबर 79 में अगर आप देखोगे तो आपको मिलेगा, जिसमें से यदि अगर आप आर्टिकल नंबर 80 में जाते हो, अनुच्छेद 80 की तरफ अगर आप गति करते हैं 79 के बाद आर्टिकल नंबर अगर आप 80 में मूव करते हैं तो आर्टिकल नंबर 80 जो है ये राज्यसभा को डिफाइन करता है। ये किसको डिफाइन करता है भाई? ये राज्यसभा को डिफाइन करता है। राज्यसभा, राज्य सभा, ये राज्यसभा का प्रदर्शन करता है, राज्यसभा। तो सबसे पहले हम लोग थोड़े पॉइंट राज्यसभा के बारे में जान लेते हैं। अगर हम इसके अनुच्छेद की बात करें तो अनुच्छेद हमको कौन सा मिला है, आर्टिकल हमको कौन सा मिला है, आर्टिकल नंबर 80 है। और इसके अनुसार अगर हम राज्यसभा की अधिकतम संख्या की बात करें तो अधिकतम संख्या जो है ये आपकी 250 है। आर्टिकल नंबर 50 में, आर्टिकल नंबर 80 में कुल सदस्यों की संख्या अगर देखा जाए तो अधिकतम 250 हो सकती है। जिसका अगर हम डिवीजन देखें तो 238 जो हैं ये आपके राज्यों के प्रतिनिधित्व होते हैं, ठीक है, प्रतिनिधित्व करते हैं अप्रत्यक्ष रूप से। और 12 सदस्य जो होते हैं ये आपके मनोनीत सदस्य होते हैं। तो ये राज्यों के, ये राज्यों के प्रतिनिधित्व हैं, राज्यों के प्रतिनिधि, प्रतिनिधि। और ये कौन है, ये मनोनीत सदस्य हैं, मनोनीत। और ये मनोनीत कौन करता है, राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होते हैं। किसके द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होते हैं, ठीक है। तो इतना आपको मनोनयन के बारे में मालूम होगा, इसका जो है इस तरीके का बाइफर्केशन रहता है। ये जो 12 सदस्य हैं ये साहित्य, कला, विज्ञान और समाज सेवा के होते हैं। इनका अगर हम क्षेत्र देखें, जो मनोनीत लोग हैं, इनका क्षेत्र क्या है, संगीत, माफ कीजिएगा, साहित्य, कला, विज्ञान एवं समाज सेवा, समाज सेवा, इन क्षेत्रों से ये लोग बिलोंग करते हैं जो कि मनोनीत सदस्यों के रूप में गिने जाते हैं या देखे जाते हैं। राज्यसभा के निर्वाचन की प्रणाली जो है वो भी, अगर हम निर्वाचन प्रणाली की इसके बात करें, राज्यसभा में जो निर्वाचन प्रणाली है तो राज्यसभा की निर्वाचन प्रणाली जो है ये अप्रत्यक्ष है, अप्रत्यक्ष है। और अप्रत्यक्ष प्रणाली जो होती है, अप्रत्यक्ष विधि जो प्रणाली में चुनाव हो रहा है, इसमें राज्य के लोग पहले राज्य विधानसभा के लोगों को चुनते हैं, राज्य के लोग विधानसभा के लोगों को चुनते हैं, और विधानसभा से सदस्य जो है वो जो चुने जाते हैं वो आपके राज्यसभा में जाते हैं। विधानसभा से जो चुने हुए सदस्य हैं वो कहाँ जाते हैं, वो राज्यसभा में जाते हैं। तो जनता ने किसको चुना है, इन्हें चुना है, और इन्होंने किसे चुना है, इसे चुना है। तो ये यहाँ का जो इलेक्शन है वो इनडायरेक्ट इलेक्शन हो गया, इसी वजह से इसको अप्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली के रूप में गिना जाता है, माना जाता है। राज्यसभा का अगर आपको सदस्य बनना है तो आपको ध्यान रखना होगा कि राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए जो न्यूनतम आयु है वो कितनी है, वो न्यूनतम आयु 30 वर्ष है। तो आपको आयु का भी ध्यान होना चाहिए, ठीक है। ये पॉइंट आपको सब चीजें जो है वो ध्यान रखना है। अब राज्यसभा का जो सदस्य है उस सदस्य का कार्यकाल, उस सदस्य का कार्यकाल ये आपको ध्यान रखना है, 6 वर्ष होता है। वहीं आपको ध्यान रखना है कि राज्यसभा का कोई कार्यकाल नहीं होता है। राज्यसभा का, राज्यसभा स्थायी सदन है। कैसा सदन है? स्थायी सदन है, इसका कोई कार्यकाल नहीं है, कार्यकाल इसका निश्चित नहीं है। जबकि इनके सदस्यों का कार्यकाल 6 वर्ष होता है, जो कि प्रत्येक दो वर्ष में, प्रत्येक दो वर्ष में एक तिहाई सदस्य, एक तिहाई सदस्य पदमुक्त होते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। एक तिहाई सदस्य जो है वो पदमुक्त होते हैं प्रत्येक दो वर्ष में। तो इस तरीके से जो है ये आपका राज्यसभा का मेन कंपोजिशन है जो थोड़ा बहुत आपको ध्यान रखना है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि इनके क्वेश्चंस जो है वो मेंस के हिसाब से कैसे बनेंगे। अभी तो इंट्रोडक्शन टाइप का मैंने आपको बता दिया है। इसी तरीके से अगर हम लोकसभा की बात करें, अगर हम यहाँ पर लोकसभा की बात करते हैं तो लोकसभा जो है इसको हम लोग निम्न सदन के रूप में जानते हैं। ये निम्न सदन है, ये निम्न सदन के रूप में जाना जाता है और इसकी व्याख्या मिलती है आपको आर्टिकल नंबर 81 में, अनुच्छेद 81 में, ठीक है। किसमें मिलती है? अनुच्छेद 81 में। और अधिकतम सदस्य जो है वो कितने हो सकते हैं? अधिकतम सदस्य हो सकते हैं पांच सौ बावन, ठीक है। और पांच सौ बावन का जो कंपोजिशन है वो 530, 20 और 2 का है। पाँच सौ तीस, बीस और दो, जिसमें से 530 जो हैं ये राज्यों के प्रतिनिधि होते हैं, 20 जो हैं ये केंद्र शासित प्रदेशों के और दो जो हैं ये मनोनीत होते हैं। अब ये जो मनोनीत सदस्य हैं ये को, इनको कौन मनोनीत करता है? वही राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं। किस फील्ड से होते हैं ये मनोनीत सदस्य? ये होते हैं एंग्लो एंग्लो इंडियन। क्या होते हैं ये? एंग्लो इंडियन, एंग्लो इंडियन समुदाय से होते हैं, ठीक है। दो सदस्य इनको राष्ट्रपति मनोनीत करता है। अलग अलग निर्वाचन क्षेत्र से अलग अलग प्रकार के लोग चुन करके आते हैं और लोकसभा में जो है वो बैठते हैं। अभी हाल ही में आपको ध्यान ध्यान होगा कि जो है आ, आ, हमारे अगर आ, बात करते हैं लोकसभा में तो केंद्र शासित प्रदेशों से जो सीटों की संख्या मैक्सिमम हो सकती है वो 20 हो सकती है और 543 कुल मिलाकर वर्तमान में अगर देखा जाए तो आपको ध्यान रखना है वर्तमान में 543, 543 लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्र हैं, लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र हैं, सब मिलाकर के 543 लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्र हैं, जिनमें से अगर हम 524 की बात करें, 524 की अगर हम बात करें तो 524 निर्वाचित क्षेत्र जो हैं ये राज्य के हैं और 19 निर्वाचन क्षेत्र जो हैं ये यूटीज के यानी यूनियन टेरिटरीज के हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये सब चीजें हैं आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है इस तरीके से। अब अगर लोकसभा के सदस्यों की बात कर ली जाए तो लोकसभा का जो सदस्य होता है वो पांच वर्षों के लिए चुना जाता है, पांच वर्षों हेतु, पांच वर्षों हेतु चुना जाता है, लेकिन इसका जो है कोई कार्यकाल निश्चित नहीं है। लोकसभा जो है वो लोकसभा का कार्यकाल, लोकसभा का, लोकसभा का कार्यकाल, कार्यकाल सामान्य स्थिति में कितना होता है? सामान्य स्थिति में, सामान्य स्थिति में पांच वर्ष होता है, ठीक है। तो पांच वर्ष होता है तो जितने समय की लोकसभा उतने समय का सदस्यों का कार्यकाल, पांच वर्षों में इसका जो है वो कार्यकाल हो जाता है। इसके पूर्व भी, पांच वर्ष पूर्व भी, इससे पूर्व भी, इससे पूर्व भी इसे भंग किया जा सकता है। इसे क्या किया जा सकता है? भंग किया जा सकता है।
तो इसे कैसे भंग किया जा सकता है? ठीक है, राष्ट्रपति द्वारा इसे समाप्त किया जा सकता है। ठीक है, पाँच वर्ष में स्वतः भंग हो जाती है, स्वतः भंग हो जाती है राज्यसभा। ये दोनों तरीके हैं राज्यसभा के भंग होने के। बहुमत जब नहीं मिल पाता है, स्पष्ट रूप से अगर देखा जाता है, अविश्वास प्रस्ताव जब लाया जाता है, अविश्वास प्रस्ताव प्रस्ताव जब लाते हैं तो अविश्वास प्रस्ताव के द्वारा पारित हो जाने पर भी लोकसभा जो है वो क्या हो जाती है, भंग हो जाती है। तो ये कुछ बेसिक पॉइंट्स थे जो हम लोगों ने लोकसभा के बारे में जाने हैं, लोकसभा के बारे में समझे हैं। अब देखिए आपसे इस चैप्टर से रिलेटेड जो है वो क्वेश्चंस किस तरीके से बनते हैं, ठीक है, किस प्रकार के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उसके बारे में ज़रा थोड़ी सी हम चर्चा कर लेते हैं। संसद से कई प्रकार के, देखिए हम लोग को मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है, कोई प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं पढ़ना है, इसलिए मेंस में संसद से संबंधित कैसे प्रश्न बनेंगे इसकी जानकारी रखना बहुत जरूरी है। जैसे आपसे पूछा जा सकता है विधान परिषद के बारे में, राज्यों के बारे में अगर देखा जाए तो विधान परिषद है, जैसे संसद केंद्र में है वैसे ही राज्यों में विधानमंडल है। तो आपसे राज्यसभा के बारे में या राज्य विधान परिषदों की संरचना जो है उसके बारे में पूछा जा सकता है। ठीक है, तमाम प्रकार की चीजें हैं जो आपसे यहाँ पर पूछी जा सकती हैं। अब देखिए जरा मैं एक क्वेश्चन आपको यहाँ पर लिख करके देता हूँ जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि इसके प्रश्न जो है वो किस प्रकार हैं। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। जैसे एक प्रश्न है यहाँ पर, मान लेते हैं एक प्रश्न है, एक स्टेटमेंट है, कभी लोकसभा, कभी लोकसभा श्रेष्ठ प्रतीत होती है, श्रेष्ठ प्रतीत होती है तो कभी, तो कभी राज्यसभा, राज्यसभा, ये एक स्टेटमेंट है। ठीक है, कभी लोकसभा श्रेष्ठ प्रतीत होती है तो कभी राज्यसभा। अब अगर आपसे कह दिया जाए कि इसका स्पष्टीकरण करिए, इसका स्पष्टीकरण करने के लिए आपके सामने आ जाए, तो अब आप इस प्रश्न का उत्तर किस प्रकार से देंगे? आपको यहाँ पर लोकसभा की पावर्स को डिफाइन करना पड़ेगा, राज्यसभा की पावर को डिफाइन करना पड़ेगा, और ऐसी पावर्स को डिफाइन करना पड़ेगा जो सिर्फ लोकसभा के पास हो या फिर जो राज्यसभा के पास हो, तभी आप बता सकते हैं कि कभी लोकसभा श्रेष्ठ होती है, कभी राज्यसभा श्रेष्ठ होती है। तो अब जरा देखिए इसका उत्तर किस प्रकार से हो सकता है कि अगर हम देखें तो लोकसभा और राज्यसभा दोनों ही मिलकर के, जब हम लोकसभा और राज्यसभा दोनों को मिलाते हैं और इसमें जब प्रेसिडेंट का रोल जब इंक्लूड किया जाता है तभी जाकर के संसद बनती है। यानी संसद के गठन में इन इन दोनों सदनों का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। इसके बगैर संसद की जो संरचना है वो पूरी हो ही नहीं सकती। लेकिन अगर हम लोकसभा में देखते हैं तो कहीं ना कहीं लोकसभा में कुछ मामलों में श्रेष्ठता होती है। तो लोकसभा की श्रेष्ठता की अगर हम बात करें तो कहां-कहां पर हमको लोकसभा की श्रेष्ठता देखने को मिलेगी? सबसे पहले तो धन विधेयक के मामले में अगर देखा जाए, धन विधेयक।
धन विधेयक के मामले में अगर देखा जाए तो लोकसभा की श्रेष्ठता श्रेष्ठता आपको मालूम है कि ये जो मनी बिल है, इसको मनी बिल बोलते हैं, ये केवल लोकसभा में ही स्थापित किया जा सकता है, यानी इसका इंट्रोडक्शन जो है केवल कहाँ हो सकता है, केवल लोकसभा में ही हो सकता है, ठीक है, इंट्रोड्यूस्ड ओनली इन लोकसभा, ठीक। और साथ ही साथ आपको यहाँ पर यह भी पता होना चाहिए कि धन विधेयक जैसे मैंने बताया केवल लोकसभा में ही में ही प्रस्तुत होता है, प्रस्तुत होता है। तो न सिर्फ लोकसभा में ही प्रस्तुत होता है बल्कि राज्यसभा उसे निरस्त नहीं कर सकती, निरस्त नहीं कर सकती या अस्वीकार नहीं कर सकती। आप यहां पर निरस्त की जगह अस्वीकार शब्द भी लगा सकते हैं, अस्वीकार जो है वो नहीं कर सकती। तो इस मामले में राज्यसभा मजबूर हो गई धन विधेयक के आगे और लोकसभा जो है वो पावरफुल हो गया, ठीक है। यह बात आपको बहुत अच्छी से ध्यान रखनी है। और ये जो पॉइंट है ये आपको अनुच्छेद आर्टिकल नंबर 109 के प्रोविजन से मिलता है, अनुच्छेद 109 के प्रोविजन से मिलता है। वास्तविक रूप में आ, कोई, अब देखिए धन विधेयक एक विधेयक होता है। धन विधेयक क्या होता है? एक विशेष प्रकार का विधेयक होता है। अब कोई भी विधेयक धन विधेयक है या नहीं है, कोई भी विधेयक धन विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन लेता है? इसका निर्णय कौन लेता है? तो इसका निर्णय लेता है लोकसभा का, लोकसभा का जो स्पीकर होता है, लोकसभा का स्पीकर। तो जब लोकसभा का स्पीकर है तो इसका मतलब लोकसभा पावरफुल है, ठीक है, क्योंकि अगर स्पीकर किसी भी विधेयक को धन विधेयक घोषित कर देगा तो लोकसभा स्पेशल पावर के अंतर्गत आ जाएगी और राज्यसभा जो है उसे रिजेक्ट जो है वो नहीं कर सकती है या अनएक्सेप्ट नहीं कर सकती है, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। <clears throat> इसके अलावा अगर देखा जाए तो मंत्रिपरिषद की जब हम बात करते हैं, मंत्रिपरिषद, जब हमारी मंत्रिपरिषद का गठन होता है, मंत्रिपरिषद, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर इसको बोलते हैं, council of minister, C O M, council of minister. तो मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से अगर देखा जाए तो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। सामूहिक रूप से, सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, उत्तरदायी होती है। तो जब लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है तो इसका मतलब लोकसभा पावरफुल है ज्यादा, ठीक है। अविश्वास प्रस्ताव भी कहाँ आता है सरकार के प्रति? अविश्वास, अविश्वास प्रस्ताव ये कहाँ आता है? ये भी लोकसभा में ही आता है। तो इन सब मैटर्स को आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि Lok Sabha is more powerful than that of Rajya Sabha, ठीक है। अब क्योंकि राज्यसभा भी कुछ मामलों में श्रेष्ठ है, तो वो कौन से मामले हैं जिन मामलों में आपको राज्यसभा श्रेष्ठ होती हुई दिखाई देती है? तो राज्यसभा की श्रेष्ठता की बात कर लेते हैं भाई। राज्यसभा की, राज्यसभा की श्रेष्ठता, कुछ जगहों पर राज्यसभा की श्रेष्ठता है, वो कौन सी जगहें हैं, इन पर अगर हम डिस्कशन करें तो सबसे पहले हमें पता चलता है कि केवल राज्यसभा ही दो तिहाई बहुमत से, केवल अरे यार, तो केवल राज्यसभा की श्रेष्ठता अगर हमें देखनी हो तो कैसे दिखेगी? तो राज्यसभा की श्रेष्ठता में अगर हम देखें तो हमें पता चलता है, राज्यसभा की श्रेष्ठता में हमें क्या क्या बातें पता चलती हैं, जैसे कि राज्यसभा ही एक सभा है जो दो तिहाई बहुमत द्वारा एक संकल्प पारित कर सकती है कि संसद राष्ट्रहित में राज्य सूची में शामिल विषय पर कानून बनाए। तो देखिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे लिखा है, ये जो मैंने स्टेटमेंट पढ़ा है ये आर्टिकल नंबर 249 के संदर्भ में है और अनुच्छेद दो सौ उनचास के द्वारा अगर देखा जाए तो केवल राज्यसभा के पास पावर है कि राज्यसभा अपने दो तिहाई बहुमत से, दो तिहाई बहुमत से संकल्प पारित कर सके सकती है, संकल्प पारित कर सकती है। किस चीज का संकल्प पारित कर सकती है? इस बात का संकल्प पारित कर सकती है कि को संसद जो है वो राष्ट्रहित में राज्य सूची में शामिल। देखिए तीन प्रकार के लिस्ट हैं, एक है राज्य सूची, एक है संघ सूची और एक है समवर्ती सूची, समवर्ती। तो देखिए समवर्ती सूची पर केंद्र और राज्य दोनों लोग विषय साझा करते हैं और अपने कानून बना सकते हैं। संघ सूची पर केवल केंद्र यानी कि संसद को अधिकार है इस पर नियम बनाने का, और राज्य सूची में मूल रूप से जो अधिकार है वो राज्यों का है। लेकिन जब वो लोकहित का मैटर होने लगता है, राष्ट्रहित का मैटर होने लगता है, तो संसद दो तिहाई बहुमत पारित करती है और राज्य के किसी मैटर पे कानून बनाने का अधिकार रखती है। तो ये काम केवल संसद में राज्यसभा के पास है, इसीलिए उसको राज्यसभा भी कहा जाता है। तो ये एक स्पेशल पावर है, ठीक है। दो तिहाई बहुमत से संकल्प पारित करके राष्ट्रहित में, राष्ट्रहित में यहाँ पर ध्यान रखना है, राष्ट्रहित में राष्ट्र हित में राज्य सूची में शामिल, राज्य सूची में शामिल में शामिल शामिल विषय पर विषय पर कानून बना सकती है, पर कानून बना सकती है। संसद से बनवाने के लिए मतलब आ, कह सकते हैं कि उसमें प्रोविज़न दे सकती है। ठीक है, इसके अलावा इसी प्रकार का एक और अधिकार है कि दो तिहाई बहुमत से सदस्यों द्वारा जब संकल्प पारित करता है तो राष्ट्रहित में ही संसद विधि द्वारा संघ एवं राज्यों के लिए सम्मिलित या एक से अधिक अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन भी कर सकती है। एक आर्टिकल है, आर्टिकल नंबर 312, अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन की बात करता है ये, ठीक है, ऑल इंडिया सर्विसेज की बात करता है, ऑल इंडिया सर्विसेज। तो अखिल भारतीय सेवाओं पर राज्य और राष्ट्र जो हैं, राज्य और राष्ट्र जो हैं वो अलग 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 सेवाएं जो हैं यूपीएससी या पीएससी की देते हैं, स्टेट पीएससी की। लेकिन ये कह रहे हैं कि दो तिहाई बहुमत से संकल्प पारित करके अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन जो है वो किया जा सकता है संसद के द्वारा, और संसद में, संसद के द्वारा सॉरी, ठीक है, संसद में इसका संकल्प पारित करने का अधिकार किसके पास है? राज्यसभा के पास। परंतु राज्यसभा को ये काम अपने दो तिहाई सदस्यों के साथ करना होगा। हालांकि ये अधिकार लोकसभा के पास नहीं है। तो इस तरीके से देखिए ये अधिकार सिर्फ और सिर्फ राज्यसभा के पास है, लोकसभा के पास नहीं है। तो इस तरीके से इन मामलों में आपको राज्यसभा जो है वो ज़्यादा पावरफुल दिख रही है। तो जो स्टेटमेंट था जिसमें ये कहा गया था कि कुछ मामलों में लोकसभा और कुछ मामलों में राज्यसभा श्रेष्ठ प्रतीत होती है, तो बिल्कुल स्पष्ट हो गया आपके सामने कि किस तरीके से लोकसभा और राज्यसभा जो है वो अलग-अलग मामलों में श्रेष्ठ सिद्ध होती हैं। तो ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन करके आ सकते हैं। इसके अलावा आपको लोकसभा और राज्यसभा की शक्तियों के बंटवारे से संबंधित अगर प्रश्न पूछा जाए तो उसमें भी आप इस तरीके इस तरह के उदाहरण प्रस्तुत कर सकते हैं। राज्यसभा की प्रासंगिकता जो है उसके बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तमाम प्रकार के, या भी कोई भी करंट अफेयर से रिलेटेड कोई बिल है तो उसमें लोकसभा और राज्यसभा की क्या यो, योगदान थे उसके बारे में आपसे जो है वो प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो संसद में कुछ इसी प्रकार से आपके पास में प्रश्न आएंगे, कोई विशेष अलग से प्रश्न नहीं बनने वाला है। यानी संसद की कार्यवाहियाँ आपको अच्छे तरीके से आनी चाहिए और इस प्रकार के जो बेसिक मुद्दे हैं जो मैंने अभी-अभी आप, आपके सामने डिस्कस किए हैं, इस प्रकार के बेसिक मुद्दों के बारे में भी आपको अच्छी तरीके से जानकारी होनी चाहिए। ठीक है, तो आशा करते हैं कि आपको हमारी ये क्लास अच्छी तरीके से समझ में आई होगी और अगर आपको।